नमस्कार, मैं सुरंजना, आप देख रहे हैं ek news twenty four. Bihar board ने दसवीं की कंपार्टमेंट परीक्षा का result तीन जून को घोषित कर दिया है। आपको बता दें, इस परीक्षा में लगभग अड़सठ हज़ार छात्र शामिल हुए थे। यह परीक्षा दस मई से तेरह मई के बीच आयोजित हुई थी। आइए जानते हैं अब खबर विस्तार से। bihar board दसवीं कंपार्टमेंटल परीक्षा में कुल अड़सठ हज़ार तीन सौ तिरपन परीक्षार्थी शामिल हुए थे, जिनमें से उन्नीस हज़ार नौ सौ पंद्रह छात्रों ने परीक्षा पास की है। छात्र अब bihar board की आधिकारिक website Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर अपना result चेक कर सकते हैं। आपको बता दें, bihar board दसवीं कंपार्टमेंट परीक्षा दो हज़ार तेईस का result जारी कर दिया गया है। Bihar school examination board B S E B ने तीन जून दो हज़ार तेईस को दसवीं स्पेशल और कंपार्टमेंट एग्जाम के result जारी किए। bihar board दसवीं स्पेशल एग्जाम में उनसठ दशमलव उनसठ प्रतिशत छात्र पास हुए हैं, जबकि bihar board दसवीं कंपार्टमेंट परीक्षा में उनतीस दशमलव चौदह प्रतिशत छात्र पास हुए हैं। जिन छात्रों ने परीक्षा दी थी वे अब bihar board की आधिकारिक website Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर अपना result चेक कर सकते हैं। कंपार्टमेंटल result की घोषणा बी एस ई बी के चेयरपर्सन आनंद किशोर ने की। राज्य में दस मई से तेरह मई दो हज़ार तेईस तक ये परीक्षाएं आयोजित की गई थी। बोर्ड द्वारा उन छात्रों के लिए कंपार्टमेंटल परीक्षा आयोजित की गई थी जो bihar board कक्षा दस की परीक्षा में पास नहीं हुए थे। यह उनके लिए परीक्षा पास करने का दूसरा मौका था। result चेक करने के लिए परीक्षार्थी इन स्टेप्स को फॉलो कर सकते हैं। स्टेप वन, सबसे पहले bihar board की आधिकारिक website Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर जाएं। स्टेप टू, होम पेज पर B S E B tenth compartment result दो हज़ार तेईस लिंक पर क्लिक करें। स्टेप थ्री, अब लॉगिन डिटेल्स जैसे रोल नंबर और जन्म तिथि दर्ज करें। स्टेप फोर, आपका result स्क्रीन पर खुल जाएगा, इसे चेक करें। स्टेप फाइव, आगे के लिए result डाउनलोड करें और हार्ड कॉपी लेकर अपने पास रख लें। दसवीं क्लास की विशेष परीक्षा के लिए कुल तीन हज़ार दो सौ उनासी परीक्षार्थी उपस्थित हुए और उन्नीस सौ चौवन परीक्षार्थी पास हुए हैं। कुल पास प्रतिशत उनसठ दशमलव उनसठ है। वहीं दसवीं कक्षा की कंपार्टमेंटल परीक्षा में कुल अड़सठ हज़ार तीन सौ तिरपन परीक्षार्थी शामिल हुए थे, जिनमें से उन्नीस हज़ार नौ सौ पंद्रह छात्रों ने परीक्षा पास की है। इस साल कुल पास प्रतिशत उनतीस दशमलव चौदह फीसदी रहा है। इस परीक्षा में सात सौ पंद्रह छात्रों ने फर्स्ट डिवीजन में, छह सौ अड़तीस छात्रों ने सेकेंड डिवीज़न में, तीन सौ सतहत्तर छात्रों ने थर्ड डिवीज़न और दो सौ चौबीस छात्रों ने फोर्थ डिवीज़न में परीक्षा पास की है। तो सुना आपने कि bihar board ने दसवीं स्पेशल और कंपार्टमेंट परीक्षा का result जारी कर दिया गया है। परीक्षार्थी इसकी official website पर जाकर अपना result चेक कर सकते हैं। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही। ऐसे तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए देखते रहें ek news twenty four और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ Facebook पेज को भी फॉलो करें और हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।